अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर 24 जिसका नाम है game Arshad. और ये जो चैप्टर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इम्पॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को ये चैप्टर को पढ़ा रही हूँ। और मैं भी देख रही हूँ आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और उसको ध्यान में रखते हुए जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे ज़्यादा सवाल एग्ज़ाम में उठाए जाते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट चैप्टर को मैं पढ़ा रही हूँ। ठीक है, तो उन्हीं इंपॉर्टेंट चैप्टर में से ये भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे ज़्यादा सवाल उठाए जाते हैं आप लोगों के एग्जाम में। ठीक है, तो चैप्टर का नाम आप लोग जान ही गए, game Arshad. ये जो चैप्टर है एक Qatah tarikh है। जिस तरह गज़ल होता है, नज़्म, दास्तान, अफसाना वगैरह होता है, बिल्कुल उसी तरह Qatah tarikh भी होता है जिसमें तारीख़ी वाक़ात को बयान किया जाता है, यानी कि वैसी घटना जो बहुत पहले घटित हो चुकी हो तो उस घटित घटना को शेर व शायरी की अंदाज़ में लिख कर बयान कर देना ही Qatah tarikh कहलाता है। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है Qatah tarikh है और इस चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ हैं Ata ka kavi. ठीक है, क्या नाम है मुसन्निफ़ का? Ata ka kavi. तो चलिए सबसे पहले राइटर के बारे में समझ लेते हैं, फिर मैं इस game Arshad नाम के Qatah tarikh का भी खुलासा करूँगी। ठीक है, तो ये जो Ata ka kavi मुसन्निफ़ है, राइटर है, इनका नाम Ata ka kavi नहीं है, इनका रियल नाम जो है ना, रियल नेम वो है सैयद शाह अताउर रहमान। ठीक है, ये इनका असल नाम है, लेकिन ये अता के कवि के नाम से फेमस हुए हैं। इनकी पैदाइश हुई है 17 सितंबर 1904 को काको नाम के गांव में। ठीक है, कौन से गांव में? काको नाम के गांव में अता के कवि का पैदाइश हुआ है 1904 ईस्वी में। इनका एक रिसाला भी है, यानी कि पत्रिका, जिसका नाम है सफ़ीना। ठीक है, और इनका इंतकाल हो गया है 8 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को। ठीक है, 8 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को Ata ka kavi जो है वो इस दुनिया इस दुनिया से रुखसत हो गए। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का अता के कवि के बारे में कुछ डिटेल्स। इससे ज़्यादा आप लोगों के बुक में दिया भी नहीं है। अब चलिए फटाफट game Arshad नाम के इस Qatah tarikh का भी मैं खुलासा कर देती हूँ। इस game Arshad नाम के चैप्टर में जो अता का कवि मुसन्निफ़ है वो अपने बेटे अरशद के कवि के मौत पर अपने गम का इजहार किए हैं। ठीक है, अता के कवि का बेटे का क्या नाम है? अरशद का कवि। ठीक है, तो मतलब अभी अरशद का कवि चौंतीस साल की उम्र में, वो चौंतीस साल के ही रहते हैं ना, तो उनका इंतकाल हो जाता है। तो इनके जो पिता है अता का कवि, ये अपने बेटे के मौत पर गम का इजहार करते हुए ये Qatah tarikh लिखे थे, जिसका नाम क्या रख दिया गया? game Arshad, यानी कि अरशद की मौत पर गम का इजहार। ठीक है, इसीलिए game Arshad टाइटल दे दिया गया। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पर अता के कवि के बेटे का नाम है अरशद, जिनके मौत पर अता का कवि ये Qatah tarikh लिखे हैं। और अरशद के भी दो बेटे हैं जिनका नाम है जमील और अकील। इनका नाम याद रखिएगा क्योंकि इन दोनों का मतलब चर्चा अता का कवि इस Qatah tarikh में किए हैं। ठीक है, तो अब चलिए बिना देर किए मैं फटाफट इस चैप्टर का खुलासा कर देती हूँ। देखिए, लिखे हैं Ata ka kavi इस Qatah tarikh में कि यह वाक़या है कि अरशद की मौत से ए दोस्त, खुला दरीचा गमदर हुआ खुशी का बंद, अभी जवान था चौंतीस साल की थी उम्र, हुई न जाने अदा कौन सी क़ज़ा को पसंद। इसमें Ata ka kavi यही बोल रहे हैं कि ये जो वाक़या है ये मेरे बेटे अरशद की मौत का वाक़या है, जिस वक्त मेरी ज़िंदगी का जो खुशी का दरवाज़ा था वो हमेशा के लिए बंद हो गया और गम का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए खुल गया। ठीक है, मेरा बेटा जो था वो अभी जवान था, उसकी चौंतीस साल उम्र थी और पता नहीं मेरे बेटे अरशद की कौन सी खूबी, कौन सी अदा मौत को पसंद आ गई कि मौत मेरे बेटे को लेकर चली गई। ठीक है, आगे देखिए वो लिखे हैं, मिसाल शमा जो बज़्म अदब में रोशन था, हुई हवाए अजल से ज़ुबान उसकी बंद, खुला दरीचा क़ज़ा का तो कर गई परवाज़, थी रूह जिस्म में जैसे क़फ़्स में तायर बंद, किसी की रूह न रियायत न था किसी से अनाद, वह साफ़गो था बड़ा अपनी वज़ा का पाबंद। इसमें Ata ka kavi यही बता रहे हैं कि जो मेरा बेटा अरशद था उसकी ज़ुबान हमेशा के लिए बंद हो गई, वो हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत हो गया, इस दुनिया को छोड़ कर चला गया। ठीक है, उसकी जो रूह है उसके जिस्म के कैद खाने से इस तरह परवाज़ कर गई जैसे कि एक जो पक्षी होती है पिंजड़े से आज़ाद हो जाती है, परवाज़ कर जाती है। मतलब इसमें यही बता रहे हैं कि इस तरह एक परिंदे पक्षी को पिंजड़े के कैद खाने में रखा जाता है और जैसे ही पिंजड़े उस कैद खाने को खोला जाता है, पिंजड़े को खोला जाता है, पक्षी आज़ाद हो जाती है, परवाज़ कर जाती है। बिल्कुल उसी तरह जो है मेरे बेटे का जो रूह था उसके जिस्म के कैद खाने में कैद था और जैसे ही दरवाज़ा खुला तो मेरे बेटे का रूह परवाज़ कर गया। ठीक है, तो वही बात बता रहे हैं। और ये भी बोले हैं कि मेरा जो बेटा है वो एकदम साफ गो था, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करता था, किसी से उसकी दुश्मनी नहीं थी, एकदम साफ दिल का था, साफ गो था, लेकिन पता नहीं उसकी मौत क्यों आ गई। ठीक है, और आगे देखिए ये चार लाइन वो फ़ारसी की लिखे हैं, ये आप लोगों को मैं पढ़ूंगी तो समझ में ही नहीं आएगा। देखिए लिखे हैं, हयात चिस्त चे मरग अस्त किस नमी दांद, अजे दयार फना रूह औ कुजा बरदंद, कुजा रूम चे कुनम सबर अज कुजा आरंभ, खबर कनीद बे अहबाब हाल मा बैनंद। ठीक है, कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया होगा, लेकिन इसका मैं मतलब समझा दे रही हूँ। इस चार लाइन में Ata ka kavi यही बोलना चाह रहे हैं कि हयात क्या है, मौत क्या है, मौत किसे कहते हैं ये कोई नहीं जानता, और पता नहीं ये जो आ, मतलब मौत है वो मेरे बेटे को कहाँ लेकर गई, कहाँ जाऊँ मैं, क्या करूँ, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है। क्या मैं अपनी दोस्तों को आ, मतलब ये ख़बर करूँ कि वो मेरा हाल वज़र पूछे, मैं क्या करूं, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है। इसका मतलब यही हुआ। ठीक है, आगे देखिए वो क्या लिखे हैं, यह वह अलम है कि दुश्मन को भी खुदा ना दिखाए, किसी के दिल को ना पहुँचे खुदा करे यह गज़ंद, रहे जमील व अकील इस जहाँ में कायम, के यादगार है मरहूम की यादो फ़र्जंद। अता को फ़िक्र हुई उसके साल रुहलत की, सरे अलम को मिलाकर कहा गम फ़र्जंद। इसमें Ata ka kavi यही बोल रहे हैं कि ये जो मुझे अलम मिला है, ये जो गम, ये दर्द मुझको मिला है, ऐसा गम, ऐसा दर्द जो है खुदा मेरे दुश्मनों को भी ना दे, क्योंकि इससे बड़ा दर्द मेरे लिए क्या हो सकता है कि मेरा बेटा जो है वो जवानी में ही मर गया। ठीक है, उसकी मौत हो गई। इतना बड़ा दर्द जो है खुदा जो है मेरे दुश्मनों को भी ना दे, ठीक है। और फिर Ata ka kavi आगे बोल रहे हैं कि जो मेरे बेटे अरशद के जो दोनों बेटे हैं जमील और अकील, उनको जो खुदा है, खुदा इस दुनिया में कायम रखे, उनको पढ़ने बढ़ने की ताकत अता फरमाए, वो इस दुनिया में कायम रहे, मेरे बेटे जैसा हाल जो है इनके साथ कभी ना हो, जमील व अकील इस दुनिया में फले फूले पढ़े बढ़े, ठीक है, और इस दुनिया में कायम रहे, ज़िंदगी को मतलब खुशी से अपनी ज़िंदगी को जिए, ठीक है। और आगे ये भी मतलब बात लिखे हैं Ata ka kavi कि अता को फ़िक्र हुई, यानी कि अता के कवि मुसन्निफ़ को फ़िक्र हुई अपने बेटे अरशद की साल रुहलत की, कि साल रुहलत यानी वो किस साल उनका बेटा अरशद जो है वो किस साल इंतकाल कर गया, साल रुहलत उसी को बोला जाता है, किस साल इंतकाल कर गया। तो साल रुहलत लिखने की फ़िक्र हुई कि वो किस साल इंतकाल कर गया। तो जब फ़िक्र हुई तो उन्होंने क्या किया, Ata ka kavi सरम सरे अलम को मिलाकर गमे फ़र्जंद कर दिया, यानी कि सरे अलम में जो अलम है उसमें सबसे पहले अलिफ़ आता है ना, तो उसको अलिफ़ यानी कि एक मिलाकर उन्होंने गमे फ़र्जंद बना दिया, तेरह सौ बयासी कर दिया, यानी कि तेरह सौ बयासी हिजरी में जो है ना Ata के कवि के बेटे अरशद के कवि का इंतकाल हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का game Arshad नाम के इस Qatah tarikh का खुलासा, ठीक है। अब चलिए फटाफट इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को भी समझ लेते हैं और देख लेते हैं। चलिए सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर गुफ्तगू के साथ, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न जिसमें आप लोग को चार पांच सेंटेंस में आंसर लिखना होता है। तो सबसे पहला सवाल है, Ata ka kavi ने Qatah tarikh game Arshad किसकी मौत पर लिखा? जो अता के कवि हैं, ये जो game Arshad नाम का Qatah tarikh है ये किसके मौत पर लिखे हैं? तो ये अपने बेटे अरशद के मौत पर लिखे हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है, अरशद का कवि और अता का कवि में क्या रिश्ता है, ठीक है। तो अरशद का कवि और अता के कवि के बीच जो है ना वो बाप बेटे का रिश्ता है, ठीक है। तीसरा सवाल है, जब अरशद का कवि की वफ़ात हुई तो वह कितने साल के थे? जब अरशद का इंतकाल हुआ था तो वो कितने साल के थे? तो वो चौंतीस साल के थे। चार नंबर सवाल है, game Arshad में अरशद का कवि के दो बेटों का भी जिक्र है, दोनों का नाम बताइए। जो game Arshad नाम का Qatah tarikh है इसमें जो अरशद है इनके भी दो बेटों का नाम बताया गया है इस Qatah tarikh में, तो उनका नाम लिखना है, तो उनका नाम है जमील व अकील, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। पाँच नंबर और लास्ट सवाल है कि शायर ने सरे अलम मिलाकर कितने अदद का इजाफ़ा किया है, ठीक है। तो जो शायर है Ata ka kavi, इन्होंने सरे अलम मिलाकर एक अदद का एक अदद का इजाफ़ा किया है, एक अदद बढ़ाए हैं, ठीक है। तभी तो तेरह सौ बयासी हिजरी हुआ है ना, तेरह सौ बयासी ही ना था, हाँ तेरह सौ बयासी हिजरी, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का chapter number 24 question answer के साथ कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं समझाई अगर आप लोगों को समझ में आया तो लाइक और शेयर तो बनता है। वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।